नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं ANIL MOHAN ji द्वारा लिखा गया devrajchauhanseries का एक और मज़ेदार उपन्यास, 6 CRORE KI DAKETI
पार्ट 5।
हाँ, मैंने तुमसे कुछ पूछा है। मुझे पता चला कि ठाकुर भाई शोरूम से तेरे बाहर आने का इंतज़ार कर रहे हैं ताकि बाज की तरह माल पर झपट सके, इसलिए मैं ठाकुर भाइयों की बात नहीं कर रहा। तो फिर उस पुलिस वाले की बात कर रहे होंगे, मुरली की बात, ठीक है ना? हाँ, उसने अपने आदमी के साथ हम पर तब गोलियां चलाई जब हम माल के साथ वहां से निकल जाने वाले थे। वह इंस्पेक्टर तेरा आदमी था दिलदार सिंह। हाँ, बहुत बड़ी गलती हो गई मुझसे। दिलदार सिंह सांप की भांति फुंफकार उठा। साले उस पुलिस वाले को नहीं बताना चाहिए था कि हम कहाँ हाथ मार रहे हैं। चलो अच्छा ही हुआ कि मारा गया, तुम लोग बच गए, मेरे लिए यही बहुत है। वाडेकर मारा गया है दिलदार सिंह। चलता है, जीना मरना तो लगा ही रहता है। अगर मैं मर जाता तो? तुम कैसे मरते? मैंने कहा है मैं मर जाता तो। यार तुम तो अब बहुत मजाक करने लगे हो। छोड़ो इन बातों को, जो नहीं हुआ उस पर सोचना कैसा। आओ माल लेकर मेरे पास आ जाओ, तुम्हारा हिस्सा रखा हुआ है मैंने। हिस्सा? हाँ, पूरा 1 CRORE। यह क्या कह रहे हो देवराज चौहान भाई, 1 CRORE मेरा हिस्सा? दिलदार सिंह, तूने मुझे धमकी देकर इस काम के लिए तैयार किया है, जबकि तू नहीं जानता कि देवराज चौहान किसी की धमकी में नहीं आता। बहुत पुरानी हो गई है यह बात। मैं तू लूट के माल का आधा आधा करने को तैयार हो गया, जबकि मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि आधा तो क्या, अगर माल तुम तक पहुंच जाता तो जरा सा भी मुझे नहीं मिलना था। देवराज चौहान ने सख्त स्वर में कहा, मुझे बहुत बड़ी गलतफहमी। फालतू की बात नहीं, जवाब दे, 1 CRORE लेना है कि नहीं? यार तू मेरी बात का जवाब दे, नहीं तो फोन बंद कर रहा हूँ। नहीं, ऐसा मत करना, दिलदार सिंह जल्दी से बोला। तू तो बहुत सीरियस है, पर यह तो बता तुझे किसने भड़का दिया कि मैं तुझे। दिलदार सिंह, मुझे जवाब चाहिए कि 1 CRORE तुम लेना चाहते हो या नहीं। आधा आधा नहीं करेगा? दिलदार सिंह मरे स्वर में बोला, नहीं, मुझे बाकियों को भी हिस्सा देना है। बाकी? हाँ, जो मेरे साथ डकैती में शामिल थे। यार देवराज चौहान भाई, तू सयाना कब बनेगा? फौज लड़ने के लिए होती है, हिस्सा देने के लिए नहीं। तू देवराज चौहान अपनी फौज को बराबर का हिस्सा देता है। वैसे मुझे लगता है कि तुझे अपना 1 CRORE नहीं चाहिए। मैं फोन बंद कर रहा हूँ। चाहिए चाहिए, दिलदार सिंह जल्दी से बोला, दे दे। क्या?
एक करोड़, कुछ तो हाथ आए, सूखा तो नहीं रहूँगा। दिलदार सिंह दुख भरे स्वर में कह उठा, वैसे मेरे साथ बहुत बुरा हुआ। कल दिन में तेरे पास करोड़ पहुंच जाएगा। कहने के साथ ही लाइन कट गई। दिलदार सिंह ने रिसीवर रखा और अपने आदमी को बुलाकर कहा, देवराज चौहान, जगमोहन और मीरा बेदी को ढूंढो, वह अभी इसी शहर में है। कुछ देर पहले ही मैंने फोन पर देवराज चौहान से बात की है। मोहनलाल साधुराम को साथ लेकर वापस पहुंचा। साधुराम पहलवान के घर पर ही पहलवान का बेसब्री से इंतजार कर रहा था कि मोहनलाल आ पहुंचा था। पहलवान उन्हें देखते ही छिपे स्थान से बाहर आ गया। क्या हुआ? साधुराम ने पहलवान से पूछा। पहलवान ने सब कुछ बता दिया। इसका मतलब वह लोग माल के साथ भीतर ही हैं? हाँ, देवराज चौहान शाम को बाहर गया था, फिर धोती कुर्ते वाला गया, उसके बाद कार पर कोई छोकरी बाहर गई थी। सब बारी बारी गए? हाँ। अब भीतर कौन है? बिंदा ठाकुर। शंकर इसी रगड़े में मर गया। बिंदा के साथ देवराज चौहान का साथी जगमोहन है, पहलवान बोला। हम्म, साधु राम बड़बड़ाया। भीतर दो और करोड़ों का माल, मौका बढ़िया है। वह लोग सीधी तरह माल तो देंगे नहीं, शोर शराबा होगा ही, मोहनलाल बोला। साधु राम ने मोहनलाल को देखा, फिर पहलवान से पूछा, इसे कहाँ से पकड़ लिया तूने? उस्ताद, यह तो हमसे पहले ही इनके चक्कर में था। पहलवान ने सब कुछ बताया। चाहता क्या है? बस थोड़ा सा। हम्म, ठीक है। तेरे पास रिवॉल्वर है? नहीं, मोहनलाल ने जवाब दिया। बिना रिवॉल्वर के करोड़ों का माल हाथ कैसे आएगा? साधुराम बुरा सा मुंह बनाकर बोला। उस्ताद, साइड में आ जाओ, हम बीच में खड़े हैं। तीनों अंधेरे में चले गए। तुम करना क्या चाहते हो उस्ताद? इससे सेफ मौका फिर नहीं मिलेगा। देवराज चौहान है नहीं, भीतर दो हैं, इन्हें मारो और माल लेकर चलते बनो। मोहनलाल, तुम कार चलाना जानते हो? हाँ, तो जल्दी से कहीं से कार चोरी करके ले आओ। मोहनलाल वहां से चला गया। अपनी रिवॉल्वर निकाल ले पहलवान। साधु राम ने रिवॉल्वर निकाल कर कहा, हमें फौरन एक्शन में आना है, मोहनलाल के कार के साथ आते ही। अच्छा उस्ताद। पहलवान ने कपड़ों में छिपा रखी रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली। कुछ पल बीते होंगे कि उन्हें पैदल ही कोई आता दिखाई दिया। दोनों सतर्क होकर और भी अंधेरे में दुबक गए। आने वाला देवराज चौहान था, जो उनके सामने से गुजरता हुआ गैराज में प्रवेश कर गया।
यह तो देवराज चौहान था। पहलवान ने खामोशी तोड़ी। हम्म देवराज चौहान वापस आ गया। इसका मतलब बाकी भी आएंगे। वह तो आएंगे ही, पहलवान ने सिर हिलाया। माल का बंटवारा होना बाकी है शायद। बंटवारे के बाद ही सब अपने अपने रास्ते पर बढ़ेंगे। अब क्या किया जाए? पहले तो दो थे, अब यह तीन हो गए हैं। काम शुरू होते होते चार पांच हो जाएंगे। सबसे एक साथ टकराना कठिन है। उस्ताद, मामला हम पर भारी पड़ सकता है। पहलवान, करोड़ों की लूट है, यह पांच हैं, एक एक के पल्ले करोड़ तो आएगा ही। मैंने ठीक कहा ना? तो इनको बंटवारा कर लेने दे। बंटवारे के बाद जब वह लोग एक एक करके बाहर आएंगे तो एक आध के माल पर ही हाथ साफ कर लेंगे। एक दो करोड़ तो हाथ लग ही जाएगा। अपने लिए यही बहुत है। बात तो तुम्हारी सही है उस्ताद। तभी मोहनलाल उनके पास आ पहुंचा। आ गया तू? कार लाया है? हाँ, उधर अंधेरे में खड़ी है। खड़ी रहने दे, बैठ जा तू यहीं पर। कुछ देर के लिए हमारा प्रोग्राम लेट हो गया है। पहलवान, तेरा क्या ख्याल है, बंटवारा कब तक होगा? आज रात को तो होना ही चाहिए उस्ताद। आखिर कब तक माल के साथ सब इकट्ठे रहेंगे? ऐसा करना अकलमंदी तो है नहीं। हम्म, साधु राम ने सिर हिलाया। रात भी देख लेते हैं। मीरा बेदी ने चलती सड़क के किनारे कार रोकी और उतरकर लापरवाही से आगे बढ़ गई। कुछ आगे जाकर सड़क पर जाती टैक्सी को रोका और शहर की सीमा पर बने टूटे फूटे पेट्रोल पंप पर पहुंची। देखने पर ही मालूम हो रहा था कि लंबे अरसे से पेट्रोल पंप बंद है। चारों तरफ धूल ही धूल पड़ी थी। पेट्रोल डालने वाली मशीनों के चेहरे तक पहचानने कठिन हो रहे थे। पेट्रोल पंप सड़क के किनारे से कुछ हटकर था। केबिन तक टूट फूट कर बुरी हालत में पहुंच चुका था। उसके पीछे बनी तीन कमरों की कॉटेज दुरुस्त हाल में थी, परंतु उस पर हुए पेंट के टुकड़े सूख कर उतरने आरंभ हो चुके थे। मीरा बेदी ने कुछ पहले ही टैक्सी रुकवा कर उसे किराया देकर चलता किया और जैकेट की जेब में हाथ डाले पेट्रोल पंप पर आ गई। रात के साढ़े दस बज रहे थे। हर तरफ सुनसानी का वातावरण था। वहां जल रहा इकलौता बल्ब पीली रोशनी फेंक रहा था। खुले वातावरण में चलती ठंडी हवा जिस्म को अच्छी लग रही थी। मीरा बेदी कॉटेज पर पहुंची और बेल बजाई। भीतर बेल बजने की आवाज़ स्पष्ट उसे सुनाई दी। कुछ ही पलों में दरवाज़ा खुला। दरवाज़ा खोलने वाला पैंतीस बरस का गठीले कद का खतरनाक सा दिखने वाला युवक था। सिर पर छोटे छोटे बाल, गठा बदन, आंखों में हरदम समाई रहने वाली खूनी चमक, बदन पर ढीली ढाली पैंट कमीज मौजूद थी। दांतों में माचिस की तीली फंसा रखी थी जिसे वह चबाए जा रहा था।
उसका नाम जगदीश ग्रेवाल था। हेलो डार्लिंग, मीरा बेदी उसके गले से लग गई। जगदीश ग्रेवाल ने तुरंत ही कंधों से पकड़कर उसे अपने से जुदा किया। परे हट, तेरे से नाले की गंदी बदबू आ रही है। लेकिन मैं तो नहा कर आई हूँ जगदीश। नहाने से गंदगी दूर नहीं होती। जगदीश ने तीखे स्वर में कहते हुए उसे सिर से पांव तक निहारा। अपने कपड़ों की हालत देखी है? लगता है जैसे किसी जानवर से जा चिपकी हो। मैं किसी से नहीं चिपकी, सिर्फ तू ही तो है मेरा। जगदीश गिरेवाल मुंह बनाकर पलटा और भीतर कमरे में जा पहुंचा। मीरा बेदी उसके पीछे पीछे वहीं पहुंच गई। जगदीश ने खुली बोतल में शराब गिलास में डाली और एक ही सांस में गिलास समाप्त कर गया। आगे बढ़कर मीरा बेदी ने अलमारी खोली और उसमें से कपड़े निकालकर पहने। शीशे के सामने खड़ी होकर बालों को ठीक किया। फिर उतरे कपड़ों का सामान जेबों से भरकर सिगरेट सुलगाकर कश लिया। मैंने यह कपड़े तेरे लिए नहीं रखे, जगदीश गिरेवाल ने तीखे स्वर में कहा। यह कपड़े उनके लिए हैं जिनके कपड़े मेरे हाथों फट जाते हैं, समझी? जानती हूँ, लेकिन मुझमें और उनमें फर्क है। कोई फर्क नहीं। हम्म मीरा बेदी की आवाज़ तेज हो गई। वह आती है और चली जाती है, लेकिन मैं नहीं गई। मेरे पेट में तेरा बच्चा पल रहा है जगदीश। पलता है तो पलता रहे, मैंने तो पहले ही कह दिया था साफ करा ले। लेकिन मैं तेरी बनना चाहती हूँ, तुझसे शादी करके बच्चे को जन्म देना चाहती हूँ। जगदीश गिरेवाल ने हिकारत भरी निगाहों से उसे देखा। मैं तुझे कई बार कह चुका हूँ कि मेरी बीवी वही लड़की बन सकती है जो मेरी लाइन में कुछ कर गुजरने के लायक हो और किसी काम से मुझे 25 लाख रुपया कमा कर दिखाए। बीवी के रूप में मुझे औरत नहीं, काम करने वाली चाहिए। मीरा बेदी हंसी। मैं तेरे मुंह से यही सुनना चाहती थी जगदीश। मीरा बेदी ने कश लिया। अगर मैंने तुझे 25 लाख रुपया कमा कर दिखा दिया तो मुझसे शादी करेगा? हाँ करूंगा। तीन हत्याओं के जुर्म में मेरे पीछे पुलिस है। मैं सोच रहा हूं कि हमेशा के लिए इस शहर से चला ही जाऊं। हमेशा के लिए जाना हो तो साथ में पैसा और बीवी हो तो अच्छा लगेगा। बीवी कौन? मैं। 25 लाख कमा कर दिखा, फिर मेरी बीवी बनना। जगदीश ने कटु स्वर में कहा। हिम्मत है तो जाकर बैंक लूट, कहीं डाका डाल, ताकि मुझे भी लगे कि तू मेरी बीवी बनने के काबिल है। सब कुछ कर चुकी हूँ। क्या कर चुकी है? मेरे जिस्म से गंदे नाले की बदबू उठती नहीं देखी क्या? यह सब कुछ करने का ही परिणाम है, मीरा बेदी ने गर्व के साथ कहा।
जगदीश गिरेवाल उसे घूरता हुआ आगे आया और करीब आकर खड़ा हो गया। मीरा बेदी से वह आधा फीट छोटा था। क्या किया है तूने? डकैती डाली है। कहाँ? बेगम पुल पर, हीरा भाई ओम भाई ज्वेलर्स के शोरूम में। गटर से घुसकर नीचे से रास्ता बनाकर शोरूम में प्रवेश किया था। मैंने एक CRORE कमाया है। एक CRORE? जगदीश गिरेवाल के होठ भिंच गए। हाँ पूरा। मुझसे मजाक करती है? मैं सच कह रही हूँ। कहाँ है नावा? डकैती में मेरे बाकी भी साथी हैं, उनके पास। मैं तो तीन लाशें ठिकाने लगाने निकली थी। वापसी पर बंटवारा होगा। मुंह अंधेरे तक मैं एक CRORE की दौलत के साथ तुझ तक पहुंच सकती हूँ, बशर्ते कि तू मुझसे शादी करे और मेरे पेट में जो बच्चा है उसे अपना नाम दे। बोल, क्या कहता है? तू तो पच्चीस लाख के लिए कह रहा था, लेकिन मैंने तो CRORE कमा लिया। लूट में CRORE तेरे हिस्से आएगा? लगभग। कितने हिस्सेदार है इस मामले में? पाँच छह। इसका मतलब पाँच छह CRORE का माल है। जगदीश गिरेवाल होठ भींचकर कह उठा। उसकी आंखों में खतरनाक चमक विद्यमान हो गई थी। मीरा बेदी ने आंखें सिकोड़कर जगदीश को देखा। क्या सोच रहा है तू? ऐसे मौके बार बार नहीं मिलते मीरा। जगदीश अजीब सी हंसी हंसा। तू फिर कुछ उल्टा सोच रहा है। हाँ, पाँच छह CRORE बहुत ही मोटा माल है। जगदीश गिरेवाल ने मीरा बेदी के गाल को दबाया। अपने पास आ जाए तो सारा कलेश कट जाए। मीरा बेदी ने उसकी आंखों में झांका। तूने मेरी बात का जवाब नहीं दिया। शादी वाला जवाब? हाँ, शादी तो हो गई समझ। तू मेरी बीवी बनने के काबिल है। तेरे में गुण है मेरी पत्नी बनने के। एक दो दिन में हम शादी कर लेंगे। मीरा बेदी ने सिर हिलाया। अब मैं अपने होने वाले पति को बता दूं कि इस मामले में बहुत खतरनाक लोग हैं। देवराज चौहान का नाम तो सुना ही होगा। देवराज चौहान? हाँ, वह खतरनाक शख्स इस डकैती का सरगना था। तुमने उसके साथ काम किया है? जगदीश गिरेवाल के स्वर में हैरानी आ गई। हाँ, डकैती में उसी का दिमाग चल रहा था। दिलदार सिंह के बारे में तो जानते ही हो कि वह इस शहर का खतरनाक गैंगस्टर है। तो यह डकैती उसकी ही योजना थी। वह भी लूट के माल का हिस्सेदार है। ऐसे खतरनाक लोगों के होते तुम अपनी सोचों में सफल नहीं हो सकते। चुप कर। जगदीश गिरेवाल भेड़िए की तरह गुर्राया। जगदीश एक बार जो सोच लेता है वह करके रहता है। मुझे इस समय पैसों की सख्त जरूरत है। कहने के साथ ही वह आगे बढ़ा और खिड़की खोलकर बाहर अंधेरे में घूरने लगा। कॉटेज के तीन तरफ जंगल था और चौथी तरफ चट्टाने, फिर सड़क। बहुत ही सेफ जगह थी यह।
मीरा बेदी ने नई सिगरेट सुलगा कर कश लिया। निगाहें खिड़की पर खड़े जगदीश की पीठ पर थी। माल कहाँ है? जगदीश ने बिना पलटे कहा। ठाकुर भाइयों का गैराज है। मीरा बेदी ने गैराज का पता बताया। वहां पर। कितने आदमी हैं वहां? बिंदा ठाकुर, जगमोहन, कृपाराम देहाती और देवराज चौहान, कुल चार, और सारे के सारे ही खतरनाक। मीरा बेदी गंभीर थी। तो क्या इन लोगों से माल नहीं छीना जा सकता? जगदीश की आवाज में ठंडक थी। छीना जा सकता है, मीरा बेदी ने क्षणिक चुप्पी के बाद कहा। तो फिर तू मुझे खतरनाक लोगों का डर क्यों दिखाती है? जगदीश गिरेवाल पलट कर गुर्राया। तुझे मालूम है मैं सब कुछ कर सकता हूँ। मुझे गैराज की सिचुएशन बता कि भीतर क्या क्या है, माल कहाँ पड़ा है। मीरा बेदी ने सब कुछ बताया। सुनकर जगदीश गिरेवाल ने गिलास में विस्की डालकर पुनः घूंट भरा। अब सुन, तुझे वहां जाकर क्या करना है, बाकी का मैं और मेरे आदमी संभाल लेंगे। कौन से आदमी? सूबेदार अपने आदमी लेकर मेरे साथ काम करेगा। नहीं माना तो गर्दन उड़ा दूंगा उसकी। मैंने उस पर बहुत एहसान किया है। तू सुन ले कि तुझे क्या करना है। कहने के साथ ही जगदीश गिरेवाल उसे अपना प्लान समझाने लगा। रात के बारह बज रहे थे। गैराज के केबिन में देवराज चौहान, जगमोहन, मीरा बेदी, कृपाराम देहाती और बिंदा ठाकुर मौजूद थे। पास ही दोनों थैले मौजूद थे। मीरा बेदी ने सिगरेट सुलगाई और कश लेकर बोली, मेरे ख्याल से बंटवारा शुरू किया जाए। तभी कृपाराम देहाती उठा और कुछ दूर पर पड़ा पैकेट ले आया। उसे खोलकर उसमें से छोटा सा तराजू निकाला और टेबल पर रख दिया। आते समय मैं इसे खरीद कर ले आया था ताकि सोना तोलने में आसानी रहे। गुड, देवराज चौहान ने सिर हिलाया। जगमोहन, पहले एक थैला खोलकर बीच का सारा माल टेबल पर रख दो। देहाती फौरन उठ खड़ा हुआ। जगमोहन ने उसका साथ दिया। दोनों ने बड़ा सा थैला खोला और बीच में पड़ा सोना निकालकर टेबल पर रखने लगा। सोने की बड़ी ईंटों और बिस्किटों के टेबल भरता जा रहा था। मीरा बेदी उठी और केबिन का दरवाजा बंद कर दिया। दरवाजा खोल दे, बिंदा ठाकुर बोला, कुछ तो हवा आने दे। बंद रहने दो इसे, मीरा बेदी ने कहा। कुछ देर गर्मी सह लो, यहाँ माल खुला पड़ा है और तुम दरवाजा भी खुला रखना चाहते हो। बिंदा ठाकुर कुछ न बोला। मीरा बेदी होठों में लगी सिगरेट से धुआं उगलती जा रही थी। वह लोग अपने काम में व्यस्त थे। मीरा बेदी की सिगरेट समाप्त हुई तो उसने दूसरी सिगरेट सुलगा ली। लगातार तीसरी सिगरेट सुलगाई कि जगमोहन बोला, मेरा सिर कुछ भारी हो रहा है। मेरा भी। बिंदा ठाकुर ने अपने सिर पर हाथ फेरा। खुली हवा नहीं आ रही है, देहाती ने कहा। मेरे ख्याल में दरवाजा खोल लिया जाए।
सर तो मेरा भी भारी हो रहा है, मीरा बेदी बोली, लेकिन जब तक माल खुला है, इस दरवाजे को बंद ही रखा जाए तो ठीक रहेगा। तुम लोग कन्हैया की लाश को भूल रहे हो। किसी ने उसकी लाश को खोदकर देखा था। क्या मालूम वह आसपास रहकर हम लोगों पर नजर रख रहा हो। हमें किसी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहिए। यह ठीक कह रही है, देवराज चौहान बोला। थोड़ी देर गर्मी बर्दाश्त कर ली जाए तो ठीक ही है। तभी बिंदा ठाकुर की गर्दन नीचे लटक गई। क्या हुआ इसे? देहाती फौरन उसकी तरफ लपका। सबकी निगाहें बिंदा ठाकुर की लटकी गर्दन पर टिकी थी। यह तो बेहोश हो गया, देहाती ने सबको देखा। उसी समय जगमोहन ने अपना सिर थाम लिया। उसका जिस्म लहराया। तभी कृपाराम देहाती ने उसे थाम लिया। देखते ही देखते जगमोहन का शरीर कृपाराम की बाहों में लटकता चला गया। यह भी गया, कहते हुए देहाती ने उसे नीचे लिटा दिया। देवराज चौहान की आंखें सिकुड़ गई। उसने मीरा बेदी के होठों में फंसी सिगरेट को देखा। मीरा बेदी शांत निगाहों से उसे देख रही थी। इस सिगरेट में क्या है? देवराज चौहान गुर्राया। कुछ भी नहीं, मीरा बेदी हंसी। देवराज चौहान फुफकार कर उठ खड़ा हुआ। चेहरा आग के गोले के समान तप उठा। तेरी इस सिगरेट की तंबाकू में बेहोश करने वाली दवा मौजूद है, जो धुएं के साथ वातावरण में फैलती है। तूने तभी केबिन का दरवाजा बंद कर दिया था कि सिगरेट का धुआं बाहर न जाए। मेरा भी सिर भारी हो रहा है। तू क्या समझती है, हमें बेहोश करके सारा माल तू अकेले ही उड़ा लेगी? कहने के साथ ही देवराज चौहान मीरा बेदी पर झपटा। मीरा बेदी रबड़ के पुतले की भांति उछलकर खड़ी हो गई। इससे पहले कि देवराज चौहान उस तक पहुंचता, बिजली की सी गति से उसने टेबल पर पड़ी सोने की ईंट उठाई और वेग के साथ उसके सिर पर मारी। देवराज चौहान को मीरा बेदी से इतनी फुर्ती की आशा नहीं थी, इसी कारण वह मात खा गया। सोने की ईंट सिर पर लगते ही देवराज चौहान ने कराह कर दोनों हाथों से सिर थाम लिया। मीरा बेदी ने फौरन दूसरी ईंट उठाकर दे मारी। दूसरी उसके माथे पर लगी। देवराज चौहान का शरीर लहराया। खुद को संभालने की बहुत कोशिश की, परंतु संभल ना सका। घुटने मुड़ते चले गए और बेहोश होकर वह नीचे जा गिरा। मीरा बेदी ने मन ही मन राहत की सांस ली। उसी पल उसकी निगाह देहाती पर पड़ी, जो केबिन का दरवाजा खोले वहीं खड़ा गहरी गहरी सांसें ले रहा था। उसके हाथ में थमी ओम भाई वाली रिवॉल्वर का रुख मीरा बेदी की तरफ था। हिलना नहीं मेरी जान, कृपाराम देहाती एकाएक क्रूर स्वर में कह उठा। जेब में जो कुछ है उसे वहीं पड़ा रहने दे। मीरा बेदी उसे देखकर अदा के साथ मुस्कुराई। सिगरेट के नशीले धुएं से तू बेहोश क्यों नहीं हुई?
जवाब में मीरा बेदी ने मुंह खोला और एक गोली निकालकर नीचे गिरा दी। इस गोली को मुंह में रखने से धुएं का असर मुझ पर नहीं हुआ, लेकिन मेरे भोले बलमा यह रिवॉल्वर किस खुशी में निकाला है? तुम अपने आप को बहुत चालाक समझती हो। क्यों? मीरा बेदी अपने चेहरे पर हैरानी ले आई। तो हम सबको बेहोश करके सारा माल ले उड़ना, दिमाग खराब हो गया है तुम्हारा। मीरा बेदी उसकी बात काट कर तीव्र स्वर में कह उठी, सब कुछ मैंने तेरे दम पर तो किया है, वरना मुझमें तो इतनी हिम्मत भी नहीं कि सोने से भरे इन थैलों को उठा सकूं। और अगर मैं भी बेहोश हो जाता तो? मैं दो मिनट में तुझे होश में ले आती। जो गोली मेरे मुंह में थी वही गोली तुझे सुंघाती तो तुझे फौरन होश आता। मीरा बेदी उतावले स्वर में बोली, अब ज्यादा देर न लगा, जल्दी से माल वापस थैले में डाल। इनमें से किसी को होश आ गया तो लेने के देने पड़ जाएंगे। सच कह रही है तू? देहाती का स्वर शंका से लिप्त था। तू पागल तो नहीं हो गया? मीरा बेदी झुंझलाकर बोली, मैंने तुझे पहले ही कहा था कि सारा माल खींच ले जाने की कोशिश करेंगे। कहा था। तो फिर तूने यह सब करने से पहले मुझे क्यों नहीं बताया? कैसे बताती? जब मैं यहाँ पहुंची तो तुम सब इकट्ठे बैठे थे। मेरे आते ही माल के बंटवारे की बात होने लगी। सबके बीच बताती क्या? देहाती ने मीरा बेदी को देखा, सोचा, फिर सिर हिलाया। ठीक है, माल लेकर कहाँ जाना है? मेरे पास बहुत ही सुरक्षित जगह है, यहाँ से तो खिसक। देहाती ने रिवॉल्वर अपनी धोती में अटकाई और आगे बढ़कर टेबल पर पड़ी सोने की ईंटें और बिस्कुटों को वापस थैले में डालने लगा। माल आधा आधा होगा मेरी जान, एकाएक देहाती ठिठक कर बोला। हाँ, हेरा फेरी की कोई गुंजाइश है? देहाती ने सख्त स्वर में पूछा। नहीं, हम दोनों के बीच हेरा फेरी की कोई जगह नहीं, मीरा बेदी मुस्कुराई। पांच मिनट में ही कृपाराम देहाती ने सारा माल वापस थैले में डाला और अच्छी तरह से थैले का मुंह बंद कर दिया। यह सब करने के बाद वह पलट भी ना सका। मीरा बेदी की आंखें प्रेतनी की तरह चमक रही थी। उसने जेब से चाकू निकाला और निशब्द उसे खोल लिया। देहाती ने ज्यों ही थैले का मुंह बंद किया, मीरा बेदी ने बिल्ली की भांति छलांग लगाई और देहाती पर जा गिरी। उसके हाथ में थमे चाकू का फल देहाती की गर्दन में समाता चला गया। देहाती पेट के बल थैले के ऊपर जा गिरा। मीरा बेदी देहाती के ऊपर से हटी तो गहरी गहरी सांसें ले रही थी। उसकी गर्दन में फंसा चाकू निकालकर उसकी धोती से साफ करने के पश्चात बंद करके जेब में रखा और कलाई पर बंधी घड़ी में समय देखा। रात का एक बजने जा रहा था। उसने सब पर निगाह मारी। निश्चिंत होकर वह बाहर निकली और रात के सन्नाटे को भंग करती हुई गैराज के फाटक की तरफ बढ़ी।
बंद फाटक को उसने खोला और बाहर झांका। कुछ पल वहीं खड़ी रही। तभी कुछ दूर कार की हेडलाइट चली, फिर इंजन स्टार्ट होने की आवाज़ आई। कार की हेडलाइट में मीरा बेदी का जिस्म रोशन हो उठा। कार फाटक के पास पहुँची। रास्ता साफ़ है, आ जाओ, मीरा बेदी ने शांत स्वर में कहा और फाटक खोल दिया। जगदीश गिरेवाल कार भीतर ले आया। कुछ ही देर में दोनों ने मिलकर दोनों भारी थैलों को कार में डाला। जब वह लोग दूसरा थैला उठाने की तैयारी में थे, तब बिंदा ठाकुर का शरीर हिला था। बेमौके पर ठाकुर को होश न आ जाए। जगदीश ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर उसका हत्था पाँच सात बार वेग के साथ उसकी कनपट्टी पर मारा। मर गया। जगदीश गिरेवाल हंसा। मैंने तो इसे अच्छी तरह बेहोश करने के लिए रिवॉल्वर के दस्ते का इस्तेमाल किया था। मीरा बेदी लापरवाही से कंधे उचकाकर रह गई। जब वह दोनों थैले कार में रखकर चले तो प्रसन्नता से कांप रहे थे। 6 CRORE की दौलत उनके कदमों में थी। इतनी दौलत का तो उन्होंने कभी सपना भी ना देखा था। तुम सूबेदार की सहायता लेकर बेकार में भीड़ इकट्ठी करने जा रहे थे। मेरा आइडिया कैसा रहा? मीरा बेदी खिलखिलाकर हंसी। बहुत ही बढ़िया रहा। तुम वास्तव में मेरी बीवी बनने के काबिल हो। कार तेजी से गैराज के फाटक से बाहर निकलती चली गई। रास्ता साफ है, आ जाओ। यह शब्द साधुराम, पहलवान और मोहनलाल के कानों में पड़े तो वह सतर्क हो गए। फिर देखते ही देखते कार और मीरा बेदी गैराज में प्रवेश करते गए। मुझे तो भारी गड़बड़ लग रही है, मोहनलाल अधीरता से बोला। कार वाला लड़की का यार है, साधुराम दांत भींचकर कह उठा। भीतर उल्टा पुल्टा हो चुका है, वरना जहां देवराज चौहान हो वहां रास्ता यूं ही साफ नहीं होता। उस्ताद, पहलवान बोला, कहीं लड़की ने सबको ठिकाने न लगा दिया हो और अपने यार के साथ मिलकर सारा माल ले जाने की फिराक में हो। कुछ समझ में नहीं आता, साधु राम ने परेशानी भरे स्वर में कहा। पहलवान, फाटक थोड़ा सा खुला है, गैराज में झांक कर देख तो। पहलवान अंधेरे से निकला और गैराज की तरफ बढ़ गया। तुम्हारा क्या ख्याल है? मोहनलाल ने साधु राम से पूछा। वह छोकरी देवराज चौहान जैसे इंसान को साफ कर सकती है? कर सकती है। मैं नहीं मानता। मत मान, तू मुझे साफ कर सकता है ना? मैं नहीं, मुझमें तेरे को साफ करने की हिम्मत नहीं। जब करोड़ों का माल तेरे सामने हो और तू उसे उड़ाने की योजना बना ले तो तब मेरी पीठ में तू छुरा तो मार ही सकता है। मैं तेरी तरफ से सावधान तो होऊंगा नहीं। साथी पर कब तक अविश्वास किया जा सकता है? बात तो तेरी ठीक है, मोहनलाल ने सिर हिलाया। बस इसी तरह छोकरी ने देवराज चौहान को ठिकाने लगा दिया होगा।
कुछ ही क्षणों में पहलवान पलटकर वापस आ गया। उस्ताद, वह हाँफ रहा था। वह दोनों तो बड़े भारी भारी थैलों को घसीटते हुए कार में डाल रहे हैं। हम्म, मेरा ख्याल ठीक निकला। वह लोग माल लेकर खिसकने की फिराक में हैं। साधुराम का चेहरा भयानक हो उठा। सुनो, यह हमारे लिए बहुत नाजुक वक्त है। वह दोनों छोकरा छोकरी माल लेकर खिसक गए तो उनको ढूंढना कठिन हो जाएगा। वक्त अभी हमारे हाथ में है। ज्यों ही वह बाहर निकले घेर कर भून दो। उस्ताद, गोलियां चली तो आवाज होगी, लोग आ जाएंगे। गोलियां चले तो लोग नहीं आते, दूर रहते हैं। साधु राम ने कड़वे स्वर में कहा। ज्यादा देर का मामला नहीं है, उन दोनों को मिनटों में ही उड़ा दिया जाएगा। कार और कार में मौजूद माल लेकर हम खिसक जाएंगे। पहलवान, साधु राम ने रिवॉल्वर निकाल ली। हाँ उस्ताद। रिवॉल्वर निकाल और रास्ते की दूसरी तरफ हो जा, इधर मैं रहता हूँ। अगले ही पल पहलवान रास्ते की दूसरी तरफ जा छिपा। साधुराम ने पास बैठे मोहनलाल को देखा। उल्लू के पट्टे, आगे से रिवॉल्वर जेब में रखा कर। मोहनलाल ने कुछ न कहा। अब यहाँ बैठा मेरा मुंह क्या देख रहा है, परे हट जा, नहीं तो मरेगा। मोहनलाल साधुराम से दूर हट गया। कुछ ही देर के इंतजार के बाद कार गैराज से बाहर निकली। साधुराम ने निशाना बांधा और ट्रिगर दबा दिया। फायर की तेज आवाज वातावरण में गूंज उठी। गोली कार का शीशा तोड़ती हुई जगदीश ग्रेवाल के बालों को झुलसाती हुई खिड़की से बाहर निकलती चली गई। जगदीश ग्रेवाल ने फौरन कार को ब्रेक लगाई और नीचे झुक गया। मीरा बेदी तो पहले ही नीचे झुक चुकी थी। कार में दोनों की सांसों की आवाज गूंज रही थी। दोनों ने रिवॉल्वर निकालकर हाथ में ले ली थी। तुम तो कहती थी सिर्फ वही लोग हैं। जगदीश दांत भींचकर गुर्राया। हाँ, सिर्फ वही लोग थे। तो यह कहां से पैदा हो गए? ग्रेवाल ने दांत पीसे। तुम्हारी ही तरह मैं भी अनजान हूं, इनको ठिकाने लगाने का प्रबंध करो। मीरा बेदी ने क्रूर स्वर में कहा। कार के साथ फौरन भागना है हमें। वह लोग कार के टायरों पर भी फायर कर सकते हैं, हमारी खोपड़ी पर भी तो फायर कर सकते हैं। मीरा बेदी ने थोड़ा सा ऊपर होने की कोशिश की। तुम कार संभालना, मैं इन लोगों को देखती हूँ। संभल कर, हमें अभी इन लोगों की संख्या मालूम नहीं, ग्रेवाल बोला। मीरा जरा सी सीधी हुई, पुनः गोली चली, जो कि कार की खिड़की के बाहर ही बॉडी से टकराकर छिटक गई। मीरा बेदी फौरन नीचे झुक गई। फायर करने वालों की दिशा का आभास उसे हो गया था और फिर अगले ही पल मीरा बेदी उछलकर सीधी हुई और रिवॉल्वर वाला हाथ खिड़की से बाहर निकालकर एक साथ तीन फायर किए। तत्पश्चात पुनः फुर्ती के साथ पलटकर कार की सीट पर जा लेटी। गोली लगी उसे? मीरा बेदी ने धीमे से पूछा। क्या मालूम? ग्रेवाल ने दांत भीजे। लगी है। तुम कैसे कह सकती हो? मैंने उसी जगह का निशाना बांधा था जहां से उसने दो बार फायर किए थे।
कुछ देर ऐसे ही रहो और देखो फायर होता है या नहीं। मीरा बेदी द्वारा चलाई गई तीनों गोलियों में से एक ठीक साधु राम के माथे के बीच लगी थी। वह चीख भी न सका था और नीचे जा गिरा। कुछ दूर छिपकर खड़े मोहनलाल को समझते देर न लगी कि साधु राम गया। मोहनलाल का दिमाग तेजी से काम कर रहा था। अब इन लोगों के सहारे रहना बेवकूफ़ी थी। सिर्फ पहलवान बचा था। साधु राम से तो आशा रखी जा सकती थी कि वह कुछ करेगा, परंतु पहलवान से ऐसी कोई आशा रखना बेकार था। आखिरकार उसने फैसला किया कि वह इन लोगों का पीछा करके इनके ठिकाने के बारे में जानेगा, उसके बाद ही इस बारे में कुछ सोचेगा। मोहनलाल दबे पांव भागा और कार तक जा पहुंचा। स्टीयरिंग खोला और भीतर बैठ गया। निगाहें दूर खड़ी मीरा बेदी वाली कार पर थी। लंबी खामोशी के बाद मोहनलाल ने उस कार को हिलते फिर भागते देखा। मोहनलाल ने होंठ भींचकर कार स्टार्ट की कि तभी कार का पिछला दरवाजा खुला और पहलवान भीतर सरक आया। मोहनलाल उसे देखकर सकपकाया, फिर तेजी से कार आगे बढ़ा दी। कुछ ही क्षणों में उचित फासला रखकर मोहनलाल ग्रेवाल की कार का पीछा कर रहा था। तेरा उस्ताद मर गया है, उसके माथे में गोली लगी है। मालूम है, मैंने देख लिया था। तूने गोली क्यों नहीं चलाई? मेरे रिवॉल्वर का चैम्बर अटक गया था। क्या? हाँ, चक्री नहीं हिली, कोई गड़बड़ हो गई है रिवॉल्वर में। मोहनलाल गहरी सांस लेकर रह गया। बिना हथियार के हम इन लोगों से फूटी कौड़ी नहीं हासिल कर सकते। पहले इनका ठिकाना तो पता चले, पहलवान ने धीमे स्वर में कहा। उस्ताद का बहुत सहारा था हमें। मोहनलाल की निगाहें दूर जा रही कार पर टिकी थी। अच्छा हुआ जो मर गया, पहलवान हौले से हंसा। क्या? मोहनलाल चौंका। हाँ, पहलवान ने सिगरेट जलाकर कश लिया। अगर माल हाथ लगता तो सारा उस्ताद ने ही झाड़ ले जाना था। हमें राहत के तौर पर खोटा सिक्का पकड़ा देता। मैं साधु राम को बहुत पुराना जानता था, बहुत कमीना इंसान था वह। फिर तू उसके साथ क्यों चिपका रहा? तू नहीं समझेगा। इन लोगों से माल कैसे हथियाया जाए, सोचा है कुछ? सोच लेंगे, पहले जरा इनका ठिकाना तो जान लें। वैसे इसने क्या खूबसूरती के साथ हाथ मारा है, देवराज चौहान तक को हटा दिया रास्ते से। जगमोहन को होश आया तो उसका सिर चकरा रहा था। कठिनता से उसने आंखें खोली तो सामने ही बिंदा ठाकुर की लाश देखते ही उछलकर खड़ा हो गया। तभी उसके कानों में एक साथ तीन फायरों की आवाज गूंजी। जगमोहन ने चौंक कर बाहर की तरफ देखा। केबिन के द्वार पर कृपाराम देहाती की लाश देखकर वह सकते किसी हालत में रह गया और छह CRORE के बड़े थैले को ना पाकर उसके जहन को तीव्र झटका लगा। उसने फौरन आगे बढ़कर देवराज चौहान को टटोला। उसे बेहोश पाकर जगमोहन को तसल्ली हुई। माथे पर थोड़ा सा खून जमा पड़ा था।
जगमोहन ने देवराज चौहान को जगाया, परंतु उसकी बेहोशी दूर नहीं हुई। ज़्यादा समय नहीं था, बाहर गोलियां चल रही थी। कुछ ही देर में लोगों ने बाहर इकट्ठा हो जाना था, पुलिस ने आ जाना था। इतना तो वह समझ ही गया था कि मीरा बेदी ही धोखेबाज है, क्योंकि माल के साथ वह भी गायब थी। तभी उसकी निगाह सोने की छोटी सी ईंट पर पड़ी। उस पर खून लगा हुआ था। यही वह ईंट थी जिससे मीरा बेदी ने देवराज चौहान पर वार किया। जगमोहन ने ईंट उठाकर अपने कपड़ों में छुपाई और नीचे पड़े देवराज चौहान को कंधे पर लादा और भागता चला गया। कुछ पलों में वह फाटक से बाहर था। बाहर अभी भीड़ इकट्ठी नहीं हुई थी। देवराज चौहान को कंधे पर लादे वह अंधेरे में गुम होता चला गया। रह रहकर वह कपड़ों में छिपी सोने की ईंट को टटोल लेता था। 6 CRORE में से यही एक ईंट तो बची थी। देवराज चौहान ने कराह कर आंखें खोल दी। अभी अंधेरा ही था और भोर का उजाला फैलने वाला था। जगमोहन ने उसके माथे और सिर का घाव साफ कर दिया था। उसे होश आते देख जगमोहन बोला, क्या हुआ था? मीरा बेदी के कारण सब गड़बड़ हो गई। सिगरेट के नशीले धुएं से उसने सबको बेहोश किया और माल ले उड़ी। बिंदा ठाकुर और कृपाराम देहाती की लाशें वहां पड़ी हैं। कहाँ? देवराज चौंका। गैराज के केबिन में। ओह! देवराज चौहान ने गहरी सांस ली। मैं बेहोश नहीं हुआ तो सोने की ईंट उठाकर मीरा बेदी ने मेरे सिर पर दे मारी। वह ईंट मेरे पास है, उस पर थोड़ा सा खून भी लगा है। जगमोहन गहरी सांस लेकर बोला, वह माल के दोनों थैले ले गई है। देवराज चौहान जगमोहन को देखता रहा, बोला कुछ नहीं। हमेशा की तरह इस बार भी माल गया। जगमोहन कहे जा रहा था, जब मुझे होश आया तो बाहर गोलियां चल रही थी। हमारा वहां रुकना ठीक नहीं था। मैंने तुम्हें उठाया और यहाँ ले आया। देवराज चौहान ने सोच भरी मुद्रा में सिर हिलाया। यह काम मीरा बेदी अकेले नहीं कर सकती। क्या मतलब? मीरा बेदी के साथ उसके कुछ साथी अवश्य होंगे। देवराज चौहान का लहजा खतरनाक हो उठा। मैं किसी भी कीमत पर माल छोड़ूंगा नहीं, इन लोगों को ढूंढ कर रहूंगा। कहने के साथ ही उसने माथे पर हाथ फेरा। घाव जगमोहन ने साफ कर दिया था। माथे की सूजन बाकी रह गई थी। मीरा बेदी ने प्लान कैसे बना लिया सारा माल लूटने का? मत भूलो कि वह लाशें ठिकाने लगाने बाहर गई थी। वहीं वह किसी से मिली, नशीले धुएं वाली सिगरेट लाई। जब वह सिगरेट के धुएं से हम सबको बेहोश कर रही थी, तब अवश्य बाहर उसके साथी मौजूद रहे होंगे। जगमोहन ने सिर हिलाया। जब मुझे होश आया तो मैंने बाहर फायरिंग की आवाज़ें सुनी।
अब क्या कहा जा सकता है कि गोलियां किन किन लोगों के बीच चली, परंतु इन बातों से स्पष्ट जाहिर है कि एक पार्टी मीरा बेदी वाली रही होगी। तुम इन्हें तलाश कैसे करोगे? दिलदार सिंह से बात करूंगा कि मीरा बेदी को उसने कैसे हासिल किया था और उसके बारे में कुछ कैसे जाना जा सकता है। देवराज चौहान ने गहरी सांस ली। इस समय पार्क से निकलना ठीक नहीं, भोर के उजाले के साथ निकलेंगे। देवराज चौहान का फोन है, यह कहकर दिलदार सिंह को नींद से उठाया गया। रिसीवर हाथ में पकड़ते दिलदार सिंह खी खी करके बोला, यार देवराज चौहान भाई, सुबह सुबह फोन कर दिया, इतनी जल्दी क्या थी करोड़ देने की, दो घंटे बाद दे देते। मैंने माल देने के लिए फोन नहीं किया। तो यह बताने के लिए कि अब करोड़ भी तुझे नहीं मिलने वाला। क्यों? दिलदार सिंह की आवाज़ सख्त हो उठी। कल तूने आधे का एक करोड़ कर दिया और अब कह रहे हो कि वह भी नहीं मिलेगा। बात क्या है? वह तेरी बम चीज थी ना, वो मीरा बेदी? हाँ, वही तेरी बम चीज, सारा माल ले उड़ी है। मैं नहीं मानता। क्या वो बम चीज ऐसा नहीं कर सकती? फोन रख दूं क्या? उसने वास्तव में ऐसा किया है? दिलदार सिंह गहरी सांस लेकर बोला। हाँ, जाते समय वह कृपाराम देहाती और बिंदा ठाकुर को भी मार गई है। फिर तो वह बहुत खतरनाक बम चीज हुई। हाँ, अब क्या चाहता है तू? मैं मीरा बेदी के बारे में जानना चाहता हूँ। कहाँ से लाए थे तुम उसे? तू उसे तलाश करेगा? हाँ, छह करोड़ के माल को मैं ऐसे नहीं छोड़ सकता। दिलदार सिंह गहरी सोच में डूब गया। अब हिसाब कैसे होगा? मेरे साथी मर गए हैं, इसलिए तुझे दो करोड़ दे सकता हूँ। छह में से दो? हाँ, हम दो हैं, दो दो ही तीनों के हिस्से आएंगे। ठीक है, मेरे ठिकाने पर आ जा। नहीं, मुझे तुझ पर विश्वास नहीं। तू अपने साथ सिर्फ एक आदमी रखेगा। हम दोनों मिलकर मीरा बेदी को तलाश करेंगे। तुझे मुझ पर विश्वास नहीं? नहीं। ठीक है, मैं अपना एक आदमी लेकर तेरे पास आ जाता हूँ। एक तो होना ही चाहिए। चिंता मत कर, तेरे साथ गड़बड़ करके मैं हाथ आने वाला माल हाथ से नहीं जाने देना चाहता। और मेरे साथ आदमी भी वही होगा जो बम चीज के बारे में कुछ न कुछ जानकारी रखता हो। ठीक है, तू है कहाँ पर? रेलवे रोड पर से गुजरना, कहीं ना कहीं मैं तुम्हें मिल जाऊंगा। इसका मतलब ना घर का ना घाट का, वो याद है ना धोबी के कुत्ते वाली बात? वह सब कुछ याद है मुझे। देवराज चौहान सख्त स्वर में कह उठा, तू अपना ध्यान रख, वरना घाट में डूब जाएगा। ही ही, मैं आता हूँ। साथ में सिर्फ एक आदमी। अरे बाबा, एक ही होगा। इस समय हमारा मिलकर चलना ही हमारे लिए ठीक रहेगा। मैं आता हूँ अभी।
कहने के साथ ही दिलदार सिंह ने रिसीवर रखा और पास ही मौजूद बेल बजा दी। बंदा हाजिर हुआ। शिंदे को बुलाओ, अरविंद शिंदे को। दिलदार सिंह के होठों से गुर्राहट निकली। वह फौरन बाहर निकल गया। दिलदार सिंह ने सिगरेट सुलगाई और अपने मोटे शरीर पर गाउन को संभालते हुए उठा और चहलकदमी करने लगा। चेहरा कठोर हुआ पड़ा था। दस मिनट बाद ही वहां चालीस वर्षीय पक्के रंग का एक गहरे बदन वाला व्यक्ति आ पहुंचा। आंखों में नींद भरी पड़ी थी। शिंदे, दिलदार उसे देखते ही भड़क उठा। तूने तो बहुत गड़बड़ कर दी। क्या हुआ? अरविंद शिंदे सतर्क हो उठा। दिल कहता है तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूं। दिलदार सिंह गुर्राया। वह बात क्या है? तूने ही मुझे बम चीज का नाम सुझाया था। बम चीज? वो, मेरा मतलब कि मीरा बेदी। तूने ही तो कहा था वह हर तरह के ताले खोलने में एक्सपर्ट है, उसे ले लूं। कहा था ना तूने? कहा था, लेकिन उससे तो आप पहले भी कई बार काम ले चुके हैं। अगर तू याद ना दिलाता तो मैंने किसी और को साथ ले लिया होता। जानते हो उसने क्या किया? सारा माल लेकर गायब हो गई है। अरविंद शिंदे कुछ न बोला। तेरा सारा कसूर माफ कर सकता हूं अगर तू उसे पकड़वा दे। मैं मैं कहां से पकड़वा दूं? शिंदे घबरा कर बोला। तूने उसकी सिफारिश की थी, उसके बारे में कुछ तो जानता ही होगा। उसका भाई मेरा दोस्त है, अरविंद शिंदे बोला। मीरा बेदी का भाई? हाँ, दोनों भाई बहन एक दूसरे को बहुत चाहते हैं, परंतु उनकी आपस में पटती नहीं है, इसलिए दोनों अलग ही रहते हैं। मैंने उसके भाई से बात की थी कि तिजोरी खोलने वाले एक्सपर्ट की ज़रूरत है, तो उसने कहा मेरी बहन को ले लो, अच्छा काम करती है वह। मैंने आपको बताया तो आपने फ़ौरन उसको बुला लिया। मैंने इसलिए तुम्हारी बात मान ली कि उससे मैं पहले भी काम ले चुका था। वह बम चीज़ मुझे अच्छी लगती थी। दिलदार सिंह ने सिर हिलाकर सोच भरे स्वर में कहा, तुम्हारा क्या ख्याल है, उसका भाई उसके बारे में कुछ जानता होगा? कह नहीं सकता, शायद जानता हो और ना भी। हो सकता है माल उड़ाकर वह अपने भाई के पास पहुंची हो। शायद। अरविंद शिंदे ने हिचकिचाकर कहा, क्या नाम है उसके भाई का? राजन बेदी। करता क्या है? चोरी चकारी ही करके काम चलाता है, शिंदे ने बताया। दोनों में बनती क्यों नहीं? यकीन के साथ कुछ नहीं कह सकता। मीरा किसी गलत आदमी के फेरे में है और राजन को उससे उसका मिलना जुलना पसंद नहीं। इसी कारण दोनों में अक्सर तकरार होती थी। मीरा इसी बात पर अपने भाई से अलग रहने लगी थी। हम्म दिलदार सिंह ने सोच भरे अंदाज में सिर हिलाया। पांच मिनट में हाथ मुंह धोकर नीचे पहुंच, मैं आ रहा हूं, बहुत जरूरी कहीं चलना है। जी। शिंदे सिर हिलाकर बाहर निकल गया।
रोक रोक, वो रहा अपना देवराज चौहान भाई। दिलदार सिंह के कहने की देर थी कि शिंदे ने कार रोक दी। सड़क के किनारे खड़ा देवराज चौहान जगमोहन के साथ कार के पास आया। आ, भीतर बैठ, मैं अकेला ही आया हूँ, चिंता मत कर। देवराज चौहान और जगमोहन कार की पिछली सीट पर बैठ गए। वह बम चीज माल कहाँ ले गई? देवराज चौहान ने दिलदार सिंह को बताया। वो बहुत तेज निकली। दिलदार सिंह ने मुंह बनाया। अब मीरा बेदी के बारे में किससे मालूम हो सकता है? इससे पूछ। दिलदार सिंह ने शिंदे की तरफ इशारा किया। शिंदे ने देवराज चौहान को मीरा बेदी के बारे में सब कुछ बताया। वैसे कोई ज़रूरी तो नहीं कि मीरा माल लेकर अपने आदमी के पास गई हो। दिलदार सिंह ने प्रश्न भरी निगाहों से देवराज चौहान को देखा। यह भी तो हो सकता है दिलदार सिंह कि मीरा बेदी ने अपने आशिक के साथ मिलकर ही इस लूट का प्रोग्राम बनाया हो। देवराज चौहान बोला। दिलदार सिंह ने फौरन सिर हिलाया। ठीक कहता है तू, चल भाई। दिलदार सिंह ने शिंदे के कंधे पर हाथ मारा। क्या नाम है उसका? बम चीज के भाई का? राजन। हाँ, राजन बेदी के पास। साले को देखते हैं वह क्या कहता है। अरविंद शिंदे ने कार आगे बढ़ा दी। बहुत बढ़िया मजाक हो गया देवराज चौहान भाई। वो बम चीज तुझ जैसे इंसान को जुल दे गई। शर्म तो आ रही होगी। सब चलता है, शर्म की मेरे पास कोई गुंजाइश नहीं। देवराज चौहान मुस्कुराया। बहुत ढीठ है तू। दिलदार सिंह हंसा। फिर एकाएक बोला, अगर तू डकैती के बाद माल लेकर सीधा मेरे पास आ जाता तो यह दिन न देखना पड़ता। हाँ, यह दिन तो न देखना पड़ता, अलबत्ता कोई भी दिन न देखना पड़ता। देवराज चौहान ने कटुता भरे स्वर में कहा, अब तक तो तूने सारा मामला ही निपटा देना था। क्या मतलब? दिलदार सिंह मेरे सामने ज्यादा चालाक मत बन, तेरी नीयत साफ नहीं थी। डकैती का माल सामने आते ही तूने सारा माल हड़प जाना था, तब तेरा ठिकाना होता, तेरे ही आदमी होते, मैंने कुछ भी ना कर सकना था। तू अब मुझसे मजाक करने लगा है। दिलदार सिंह ने उसे घूरा। अब तो तुझे मेरी बातें मजाक ही लगेंगी। कहने के बाद देवराज चौहान ने शिंदे से पूछा, कितनी देर का रास्ता है? बस पांच मिनट और। तड़ाक! दिलदार सिंह का भारी हाथ पैंतीस वर्षीय राजन बेदी की गाल से टकराया तो राजन के पांव उखड़ गए। वह पीठ के बल नीचे जा गिरा। राजन बेदी की हालत काफी बुरी हो चुकी थी। यह सब लोग उसके पास पहुंचे और बिना कुछ कहे धड़ाधड़ उसे मारना शुरू कर दिया था।
वैसे भी दिलदार सिंह जैसे गैंगस्टर को अपने सामने पाकर उसके हौसले पस्त हो गए थे। वह समझ नहीं पाया कि उससे क्या गलती हुई है। वह तो कभी भूलकर भी दिलदार जैसे गैंगस्टर के रास्तों में नहीं आया। फिर बात क्या है? राजन बेदी के कपड़े फट चुके थे। सिर के बाल आपस में उलझ चुके थे। होंठ कट गए थे। गाल भीतर से फट जाने के कारण मुंह से रह रहकर खून निकल रहा था। फर्श पर पड़ा वह गहरी गहरी सांसें ले रहा था कि दिलदार सिंह ने उसके सिर के बाल पकड़कर उसे उठाया। दर्द के कारण उसके होठों से चीख निकल गई। अब खोपड़ी ठीक है तेरी? दिलदार सिंह गुर्राया। मैं तो पहले ही ठीक था दिलदार सिंह। राजन बेदी पीड़ा से कराहते हुए टूटे स्वर में कह उठा, मुझे क्यों मारा जा रहा है? मेरी समझ में यही बात नहीं आती। मैंने तो ऐसा कोई काम नहीं किया कि आप लोग मेरा यह हाल करें। यह तेरी एडवांस की ठुकाई है। दिलदार सिंह ने उसकी छाती को जोरों से ठोका। तेरे से कुछ मालूम करना है, झूठ बोला तो समझ जा क्या हाल होगा तेरा। राजन बेदी का सारा शरीर पीड़ा से कांप रहा था। पूछो, जल्दी पूछो, क्या पूछना है? गहरी गहरी सांस लेते हुए राजन बेदी बोला, पहले ही पूछ लेते। आप लोगों के सामने मैंने मुंह बंद रखकर मरना है क्या? दिलदार सिंह ने देवराज चौहान से कहा, पूछ भाई। देवराज चौहान ने सिगरेट सुलगा कर कश लिया। तेरी बहन कहाँ है? मीरा? राजन बेदी अपनी पीड़ा भूल गया। हाँ, क्या किया है उसने? पहले तू मेरी बात का जवाब दे। मालूम नहीं, महीने से ऊपर हो गया, मैं उससे नहीं मिला। अब वह कहाँ मिल सकती है? मालूम तो होगा तुझे। नहीं मालूम। राजन बेदी ने गहरी सांस ली। सुन बे, देवराज चौहान ने होठों से गुर्राहट निकाली। वह हमारा 6 CRORE का माल लेकर चंपत हो गई है। नहीं मालूम कहने से काम नहीं चलेगा, तुझे बताना ही पड़ेगा कि तेरी बहन कहाँ छिपी बैठी है, नहीं तो तेरी खैर नहीं। 6 CRORE? राजन बेदी का मुंह खुला का खुला रह गया। हाँ, मेरा माल है वह। तू तो अच्छी तरह जानता है कि मेरा माल लेकर इस शहर में कोई भी चैन की सांस नहीं ले सकता। दिलदार सिंह खतरनाक लहजे में बोला, सीधी तरह बता दे, नहीं तो तेरा इंतजाम कर दूंगा। कब की बात है यह? कल आधी रात की। कल आधी रात की बात और 6 CRORE का माल, लेकिन अभी तक वह मेरे पास नहीं पहुंची। राजन बेदी सुलग उठा। उसी के पास गई होगी, उसका भूत तो उसके सिर चढ़कर बोल रहा है। किसकी बात कर रहे हो? राजन बेदी ने निगाह उठाकर सबको देखा। जगदीश ग्रेवाल, खूनी हत्यारा, पुलिस पीछे है, बचता फिर रहा है। कहाँ मिलेगा? देवराज चौहान की आंखें उस पर जा टिकी।
राजन बेदी एकाएक बेचैन हो उठा। बोल दे बोल दे, देवराज चौहान ने दरिंदगी भरे स्वर में कहा। इस समय तेरा मुंह बंद रखना तेरे लिए खतरनाक भी हो सकता है। उसके साथ मेरी बहन भी होगी, उसका हम ध्यान रखेंगे। तो उसके आशिक का पता बता। अनमने मन से राजन बेदी ने जगदीश ग्रेवाल के ठिकाने के बारे में बता दिया। मन ही मन अपनी बहन के प्रति क्रोध आ रहा था कि छह CRORE का हाथ मारा, ज्यादा नहीं तो दो चार लाख ही उसे दे देती। सारा माल लेकर जगदीश ग्रेवाल में जा घुसी है, अब भुगत। पहलवान जंगल में पेड़ों के बीच छिपी कार के पास पहुंचा तो मोहनलाल बाहर निकल आया। क्या पोजीशन है? पोजीशन क्या होती है? पहलवान ने टेढ़ा मुंह करके कहा, साले रात को जब से आए हैं दरवाजे खिड़कियां बंद करके भीतर ऐसे घुसे पड़े हैं कि जैसे दुनिया में मर्द औरत और कोई हो ही ना। उनको यह बात मालूम नहीं होगी। मोहनलाल हंसा। मुझे नहीं लगता कि अभी उनका इरादा माल सहित यहाँ से जाने का है। पहलवान, मैं बूढ़ा आदमी हूँ, रात को जगा हूँ, थोड़ी झपकी ले लेता हूँ, तो पहरेदारी कर ले। मोहनलाल ने कहा। तू सोएगा? हाँ, शरीर की ताकत समाप्त होती जा रही है। कमाल की है तेरी ताकत। पहलवान ने मुंह बिगाड़ा। अगर मुझे तेरी जरूरत पड़ गई तो तुझे आवाज मारता फिरूंगा क्या? मार लियो यार, कुछ तो मेरे बुढ़ापे का ख्याल कर। तो मर, मुझे क्या। तू मत सोइयो, कॉटेज पर नजर रखना, कहीं सारी मेहनत बेकार न चली जाए। कहने के साथ ही मोहनलाल पुनः कार में घुस गया। पहलवान वहां से हटा और कॉटेज की तरफ बढ़ गया। फिर मुनासिब जगह देखकर पेड़ों में छिप गया। कॉटेज पर निगाह रखे पहलवान ने जेब में पड़ी रिवॉल्वर निकाली और उसके चैम्बर की खराबी ठीक करने लगा।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। DHANYAWAD।